हेलो एब्रिवान वेल्कम तो माई यूट्व चैनल होम साइंस एजूकेशन आज की वीडियो में शेयर करने जारी यूपी बोर्ड क्लास 12 की बच्चों के लिए ग्रिव इज्ञान का जो मॉडल पेपर है वो ठीक है अभी यूपी बोर्ड का एक्जाम स्टार्ट होने वाला इसमें उन्ली मैने बहुथ ही कलपी प्रशन इसमें तयार किया है तो आप बहुथ है कल्पी जो कुेस्टर जो भी मार्स मिलते हैं तो आप बहुथ प्रशन जो भी आते हैं उसको पुरा आप सटी कांसर दीजिए गलो ऊपरे पूरे मार्स आइजे आए तो आये देखेבें पहला प्रश्ण है दूद किस कीटाण के कारण खराब होता है अगला प्रश्ण है वसा में घुलंस जील विटामिन कौन से है वसा में घुलंस जो होते हैं तरीके के होते हैं कुछ होते हैं जो फैट में सॉल्यूबल होते हैं कुछ जो होते हैं वोटर सॉल्यूबल होते हैं तो यहां पर फैट में सॉल्यूबल विटामिन पूछा जा रहा है तो विटामिन ए डी ए के जो होता है यह वसा में यानि फैट में सॉल्यूबल विटामिन और जल में घुलनशील विटामिन जो है वो है विटामिन B और विटामिन C नेक्स प्रशन है रक्त का थक्का बनाने वाला प्रोटीन है रक्त को जो क्लॉट करता है क्लॉट बनाता है ब्लड में वो जो प्रोटीन है उसका नाम क्या है चार आप्शन दिये हैं गलूटिन, फाइब्रिनोजन, अल्बियूमिन ये सभी तिनो नहीं इसका करेक्ट आंसर है फाइब्रिनोजन अगला प्रशन है स्वस्थ मनुस्य के स्वस्थ मनुस्य एक मिनुट में कितनी बार सांस लेता है अप्शन दिया है 15-18 बार, 5-10 बार, 25-30 बार, अनेमित, करेक्ट आंसर क्या है 15-18 बार अगला प्रशन है कुट्टे के काटने से कौन सा रोग होता है तो कुट्टे के काटने से कौन सा रोग होता है option दिया है रतांधी एनीमिया रेबीज विकलांगता तो correct answer क्या है रेबीज अगला प्रशन है विश्व स्वास संगठन का मुख्याले कहां सी तर विश्व स्वास संगठन का मुख्याले जो है कहां पे सी तर option जो दिया है दिल्ली मुंबई जिनेवा कानपूर तो correct answer क्या अगला प्रश्ण है डेंगू किस मच्छर के काटने से फैलता है अभी आप देखे होंगे कि ठंडी के पहले डेंगू बहुत ज्यादा फैला हुआ था तो जैसे ही ठंडी स्टार्ट हुए थी अक्टूबर नवंबर में तो डेंगू फैलने का कारण क्या है यह मच्छर से फ चैलता है अगला प्रशेंollen व्यवाही असामंजसिता का मुख्य कारण क्या है भोज़न व्यचारिक मत्वेर मकान कप्र तो खर्रेक्ट ऑप्शन क्या है मैं सथापना कब होई ऑप्शन है यूनिसेफ की स्थापना कब हुई और फो द occupation इनिश्यायालिस्जिश्शष civ 20 1961 और 1954 करेट अगला प्रस्न है इन में से कौन सा दिष्ट दोस्ट है इसमें इन ब्रिमारियों के नाम दी हुए जैसे माईयोपिया फाइल एरिया डायबिटीज सभी माईयोपिया जो होता है यह दिष्ट दोस्ट से रिलेटेड होता इसलिए दिष्ट दोस्ते समंधित क्या है इसमें मायोपिया है अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ जाता से जाता वीडियो को हमारे सेयर करें जिससे आपको भी बेनिफिट मिल सके और आपकी ज जा रहे हैं उनके लिए भी वीडियो फायदेमंद हो। अगला प्रेस्ण है चेचक रोग होता है तो जल्ब द्वारा रक्त द्वारा वायु द्वारा भोजन द्वार तो जो सब्सक्राइब रक्त की सुधी किस अंग में होती है बलेड का प्यूरिफिकेशन होता है वह ब अगला प्रश्ण है भोपाल दुर्घटना किस का उदारण है वाई प्रदूशन का जल प्रदूशन द्वानी प्रदूशन निदा प्रदूशन तो वाई प्रदूशन जो है भोपाल दुर्घटना का उदारण है भोपाल दूर्घटना जो है वाई प्रदूशन का तो 21 जो है इसका correct answer है भुकम को किस पैमाने से नापते हैं यह सारे question जो भी है बहुत ही important है इसको बिल्कुल मिस मत करिएगा बहुत अच्छे तरीके से अब इसको ध्यान से पढ़िएगा भुकम को किस पैमाने से नापते हैं इसका correct answer जो होगा खोगा विटामिने की कमी से कौन सा रूग होता है रतांधी यहाँ पर विटामिन एकी कमी से क्या होता है ये है objective questions अब इसके आगे जो भी मैं और भी वीडियोस बनाऊँगे जिसमें objective भी रहेंगे और अतिलगुतरी लगुतरी मुलगदीर गुतरी सब टाइप के question मैं आपको बना करके दूँगी आप उसे तयारी करिएगा आपके बहुत अच्छे mouse आएंगे वीडियो आपको कैसे लिए कि वीडियो पसंद आई useful है कि तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल में आप पहली बार विजिट करें तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें मिलते हैं next वीडियो में